हेलो आर्मी लवर तो गुड मॉर्निंग कैसे आप सब लोग? आई होप सबके सब बढ़िया है तो तुम्हारा भाई भी बढ़िया है। आप सबने बोला था भाई रिज़ल्ट बता दो। तो भाई मेरा रिज़ल्ट नहीं अभी, मेरा तो अभी पंद्रह जनवरी को एग्ज़ाम है। तो हमारे यहाँ पे था ए आर ओ हमीरपुर वालों का तो भाई बहुत ही भयंकर रिज़ल्ट रहा। तेईस सौ कुछ बंदा था, बाईस सौ कुछ मतलब से तेईस सौ समझो, और लिया है तीन सौ तिहत्तर। इतने कम बंदे लिए है, मेरिट का पता नहीं है कितने की गई है। कल परसों परसों शाम को पंजाब वालों का रिज़ल्ट आउट हुआ, पंजाब जिनका सेंटर था उनका। तो भाई 400 बंदों में से 26 बंदे लिए है, 400 में से ओनली 26 बंदे। तो समझ सकते हो कितना टफ और हाई कंपटीशन है। अब भाई जिस बंदे की स्टडी अच्छी नहीं है वो तो कुछ कर नहीं सकता है। जहाँ पे मैं कोचिंग लेता हूँ वहाँ से एक बंदा था, ठीक है, तो वो बंदा हुआ है, ठीक है। तो भाई वो बंदा बोलता है कि भाई मैं रात को एक बजे तक पढ़ता था, एक बजे तक पढ़ता था और सुबह चार बजे से। तो सोता कब था और क्या करता था, पूरा दिन पढ़ता था वो बंदा, पूरा दिन। तो इतना पढ़ेगा तो बंदा होगा। भाई बहुत ही ज़्यादा टफ हो गया अब तो अग्निवीर बनना तो मतलब से बहुत मुश्किल है। और जिस भाई की मेहनत होगी वो ज़रूर बन जाएगा, और जिसकी नहीं होगी तो मेहनत तो सबकी होती है, मैं नहीं बोल रहा हूँ कि नहीं होती है, मेहनत सबकी होती है। पर भाई अब ऐसा बोल रहे कि वैकेंसियाँ ज़्यादा है, वैकेंसियाँ कुछ नहीं है, ये कम बंदे लेंगे और कम कोई रखेंगे, क्योंकि अब गरीबी आ गई है ना शायद से कोरोना के बाद। तो अमनदीप भाई को तो सभी जानते हैं, अमनदीप शर्मा, तो उनका भी एग्ज़ाम था, तो उनका तो सिलेक्शन हो गया है, ठीक है। तो मैंने उनको पूछा था, तो मेरे को टाइम नहीं लगता आजकल वीडियो बनाने का, फ़ोन चलाने का, तो मैंने उनको पूछा था कल शाम को कि भाई आपने कितने क्वेश्चन किए थे पचास में से, तो उन्होंने बोला कि मैंने फोर्टी एट किए थे। तो फोर्टी एट टच करना बहुत ही बड़ी बात होती है, वो भी आर्मी के फोर्टी एट टच करना पचास में से। तो नॉन मेडिकल वाले के लिए और मेडिकल वालों के लिए उतना प्रॉब्लम नहीं होता है, प्रॉब्लम तो आर्ट्स और कॉमर्स वालों के लिए होता है, ठीक है। कॉमर्स वालों के लिए भी नहीं होता उतना, पर आर्ट्स वालों के लिए बहुत होता है अगर बंदा कम पढ़ता है। और ऐसे ऐसे बंदों के लिए तो कभी प्रॉब्लम होगा नहीं, ये भी पूरे पूरे टच करते हैं मैथ के। तो मैथ बहुत ही इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है आर्मी के लिए। तो तो भाई अब हिमाचल में ए आर ओ पालमपुर वालों का एग्ज़ाम है, जल्दी उनका एग्ज़ाम भी होने वाला है तेरह को, और सेंटर वालों का भी एग्ज़ाम है तेरह को। तो लग जाएगा पता इस बार कैसा रहेगा हिमाचल का रिज़ल्ट। तो पिछली बार तो बहुत ही कम बंदे लिए थे, इस बार देखते हैं कितने बंदे लेंगे। और भाई मैं तो आपको इतना ही बोलूँगा कि सिलेक्शन चाहिए तो चालीस प्लस करके आई हो, ठीक है, क्योंकि चालीस प्लस करोगे ना तभी कुछ हो पाएगा, वरना ऐसे आओगे तीस टच करके तो तो भाई होगा नहीं। और सारे क्वेश्चन ठीक ही टच करना, फ्लो फ्लो में ऐसा मत करना कि आ, मैं आठ क्वेश्चन को टिक लगा देता हूँ, गलत हो तो गलत। दो नंबर बहुत होते भाई, दो नंबर से क्या एक नंबर से सिलेक्शन रुक जा रुक जाती है। तो जितना भी करना ठीक ठीक ही करना, ठीक है। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अपना प्यार मोहब्बत यूँ बनाए रखना। देर देर से आएँगे पर ज़रूर आएँगे। बाय बाय और अपना ध्यान रखो और मेहनत करते रहो।